नमस्कार दोस्तों, मैं Bharti Bhawsar Kha Pee Lo kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सबसे पहले तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आज हम बनाने जा रहे हैं momos. तो ये मैंने 250 ग्राम के करीब पत्ता गोभी लिया है, इसको हम काट लेते हैं। इसको हमको बारीक ही काटना है, यदि आप इसको चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसको काट लिया है। अब मैं एक बड़ा कटोरा मैदा ले लेते हैं, इसको छान लेते हैं, या दो कटोरी मैदा ले लेते हैं और इसको हमने छान लिया है। इसमें हम नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, या वन फोर्थ चम्मच नमक डाल देते हैं। इसको हमको सख्त आटा गूँथना है, पूड़ी के जैसा हमको आटा इसका गूँथना है। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीके से momos बनने वाले हैं। और अब मैंने इसमें एक चम्मच के करीब तेल डाल दिया है, बढ़िया, ताकि चिपके नहीं मैदा थाली में। और बस एक चम्मच ही तेल डालना है और इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। और जो आटा गूँथा है वो काफ़ी टाइट ही होना चाहिए, पूड़ी जैसे बनाते उतना टाइट। और अब हम जो है पत्ता गोभी को फ्राई करेंगे। तो मैंने दो चम्मच के करीब तेल लिया है और ये कम से कम आठ दस लहसुन की कलियाँ ली हैं, इसको बारीक काट लिया है और इसको भी कढ़ाई में डाल दिया है। अब एक इंच के करीब अदरक लिया है, इसको हमने ग्रेट कर लिया है और इसको भी हम उसी में फ्राई कर लेते हैं। मैंने डायरेक्ट डाल दिया है और इसका कलर चेंज होते तक के हम इसको फ्राई करेंगे। करीब दो से तीन मिनट के करीब हम इसको फ्राई करेंगे, बिल्कुल लो से मीडियम फ्लेम पर। और इसके बाद अब हम इसमें पत्ता गोभी ऐड कर देंगे। तो बढ़िया से momos बनकर रेडी होने वाले हैं। तो ये सारा पत्ता गोभी हमने डाल देते हैं और साथ ही में अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। अब हमको फ्लेम इस स्टेज पर हाई करनी है। तो ये मैंने सबसे पहले गरम मसाला डाल दिया है और अब मैं इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च डाल दूँगी और साथ ही में मैंने नमक भी ऐड कर दिया है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है कलर के लिए। तो अब हम अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। नमक जो है स्किप हो गया है, आप नमक ज़रूर डालिएगा जिससे ये पत्ता गोभी बहुत जल्दी गल जाएगा। और इसको हम अब हाई फ्लेम पर ही पकाना है क्योंकि हमको फुल पकाना नहीं है, इसलिए इसका सिर्फ जो पानी है वो सूख जाए इतना हमको पकाना है। तो हाई फ्लेम पर करते हुए कुछ ऐसा हो गया है। इसमें मैंने थोड़ा सा सोया सॉस डाल दिया है, करीब आधा चम्मच के करीब। और ये हमारा बढ़िया सा मसाला बनके रेडी हो गया है। बहुत सिंपल तरीके से बता रही हूँ, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गाजर भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा रेडी हो चुका है।
इसको पानी छूटते तक के पकाना है इतना। अब मैं आपको दो तरीके से बताने वाली हूँ momos को। तो ये मैंने दो लोइयाँ ली हैं, बड़ी सी लोई ली है, इसको हम बेल लेते हैं। तो इसको अच्छा बड़ा सा हमको बेल लेना है और एक साथ काफ़ी सारे momos बनकर रेडी हो जाएँगे, इसलिए मैं आपको दो मेथड से बना रहा, बता रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसको एक जो है लोई बेल ली थी मैंने, उसके बाद दूसरी भी। अब मैं इसको आपको बनाना बता रही हूँ कि एक साथ आप काफ़ी सारे momos कैसे बना सकते हैं। momos बनाने में काफ़ी दिक्कत आती है, छोटी-छोटी लोइयाँ बनाओ फिर momos बनते हैं। तो ये देखिए मैं लोई ली है, अब इसका बेल लिया, इसमें एक एक चम्मच मैं रख देती हूँ थोड़ा-थोड़ा छोड़कर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारी जगह पर इस टाइप से जमा लिया है। अब मैंने जो दूसरी लोई की रोटी बेली थी, ये देखिए फ्रेंड्स, एक साथ कितने सारे momos बन जाएँगे, वो आपको ट्रिक सिखा रही हूँ। तो अब मैं इसमें दूसरी जो लोई बनाई थी उसको भी मैं इसमें चिपका देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं अच्छे से दबा देती हूँ। ये ट्रिक दो तरीके से बना रही हूँ, सिंपल तरीके से भी momos बनाना बताऊँगी। अब मैं अच्छे से दबा देती हूँ और अब मैं जहाँ हमने स्टेप छोड़ी हुई थी वहाँ उंगली की सहायता से हमने दबा दिया है। अब हम क्या करेंगे, हम चाकू की सहायता से इसको काटेंगे। बिल्कुल वो जगह से काटना है जहाँ हमने मसाला नहीं भरा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बढ़िया से ये momos हम काट रहे हैं, आहिस्ता से काटना है। ये बढ़िया से momos हमारे कितने सारे एक बार में करीब चार, आठ और बारह momos एक ही बार में बनकर रेडी हो गए हैं। तो ये देखिए, अब हम धीरे से उठाएँगे, थोड़ा सा सेट करेंगे ताकि ये इसका मसाला बाहर निकले नहीं। तो ये मैंने नई नई डिज़ाइन के momos बना रखे हैं, ये थोड़ा सा निकल गया है, इसको भी हम सेट कर लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, वैसे भी फ्राई तो करना नहीं है। तो अब हम इसमें पानी डाल देते हैं, कढ़ाई लेते हैं और इसमें हम करीब एक से डेढ़ गिलास हमने पानी डाल दिया है। और अपने पास एक स्टैंड लीजिए और उसको रख दीजिए। और मैंने ये जाली वाली थाली ली है, आपके पास जाली वाली थाली ना हो तो सिंपल थाली या प्लेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस जो कि कढ़ाई में आसानी से आ जाए। मैंने घर पर ही ये steamer तैयार किया हुआ है। तो ये हम momos जो है काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन के बन गए हैं। तो ये मैंने इसमें डाल दिए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसको मीडियम से हाई फ्लेम कर देती हूँ और ढक देते हैं। ढकने के बाद कुछ इस तरीके से नज़र आएँगे।
तो पाँच से सात मिनट बाद कुछ इस टाइप से momos हो जाएँगे। तो ये देखिए, हम इनको एक साइड से पलट देते हैं और अब मैं आपको दूसरे तरीके से momos बताती हूँ। मैंने एक लोई बचा ली थी, तो अब मैं इससे छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेती हूँ। momos वैसे ऐसे ही बनते हैं, बट मैंने आपको दो तरीके से बनाना बताए थे। अब मैं इसकी छोटी-छोटी पतली सी पूड़ी या पपड़ी सी बेल लेती हूँ। ये देखिए, वैसे तो इसी टाइप से बनते हैं, मैंने आपको दो तरीके बताए हैं। ये दूसरा तरीका जो सभी बताते हैं जनरली। और मैंने इसकी पपड़ी बेल ली है और इसमें एक चम्मच पत्ता गोभी का मसाला भर लिया है। और देखिए, मैंने इस डिज़ाइन से ऐसे momos बनाए हुए हैं। दूसरा भी बना के बता देती हूँ। ये देखिए, फटाक से बन जाते हैं ऐसे भी। और आपको यदि बनाने में इसमें दिक्कत आ रही हो तो आप उस तरीके से भी बना सकते हैं। तो अब हम इसको भी बाफ लेंगे और यदि आप फ्राई करना चाहते हैं तो फ्राई momos भी हम बता सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये तो हमारे जो पहले तैयार किए थे उस टाइप के momos थे। ये दस मिनट के बाद कुछ इस टाइप से momos हो जाएँगे। तो ये देखिए, हमारे momos बनकर रेडी हो गए हैं। आप इसको लहसुन की चटनी और मेयोनीज़ के साथ खा सकते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइए।